हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? एंड आज के टाइम में जिस तरह से रूल्स एंड लॉज चेंज हो रहे हैं, उससे Accounting की जो जॉब्स हैं उनमें पिछले एक दो सालों में काफ़ी इंक्रीज हुआ है। जैसे कि GST आने के बाद, या फिर जो अभी रिसेंट में एमएसएमई का जो लॉ आया है 40 डेज पेमेंट वाला, या फिर जो आरओसी का एक लॉ आया था ऑडिट ट्रेल वाला, और जो ई इनवॉइसिंग की जो लिमिट है वो कम होती जा रही है। इन सबको अगर आप कंसीडर करें तो ये एक अपॉर्चुनिटी है उन कैंडिडेट्स के लिए जो Accountant की जॉब सर्च कर रहे हैं या जो Accounting के फील्ड में अपना career बनाना चाह रहे हैं। तो इन सब चीज़ों से एक Accountant, एक Tax Accountant की जो नीड है ना, वो जो वैकेंसी है वो काफ़ी इंक्रीज हुई है और अपॉर्चुनिटी काफ़ी है। तो आज मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूँ वो टॉप टेन Accountant के क्वेश्चंस जो जब आप किसी एक जाते हो जॉब इंटरव्यू के लिए वहां पर आपसे पूछे जा सकते हैं। देखिए, ये सिर्फ मैं Accounting की जॉब के जो इंटरव्यू है, जो क्वेश्चंस है वो लेके आया हूं। इसके अलावा जनरल क्वेश्चन, भाई अपने बारे में बताइए, अपनी फैमिली के बारे में बताइए, ये सब तो ये सब तो देखिए जनरल क्वेश्चन है। हम इस वीडियो में बात करेंगे वो टॉप टेन क्वेश्चंस जो स्पेसिफिक Accountant से पूछे जाते हैं Accounting से रिलेटेड। ठीक है, तो बिल्कुल भी डिले ना करते हुए सीधे चलते हैं वीडियो की तरफ। और हाँ, अगर आप नए हैं तो हमारे channel CA Mitra24 को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह GST, income tax, accounting, tax practice, इससे रिलेटेड videos लाते रहते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन क्या हो सकता है। पहला क्वेश्चन जो भी आपका इंटरव्यू ले रहा है वो आपसे पूछ सकता है, why did you choose accounting as a profession. Recent time में देखा गया है कि जो जनरल क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है इंटरव्यूअर की तरफ से कि भाई आपने Accounting को एज अ अपना प्रोफेशन क्यों चूज किया, आप Accounting मतलब क्यों आप लेना चाहते हो, क्यों आप Accountant बनना चाहते हो, और भी तो फील्ड है, आपने Accounting को ही क्यों चूज किया है। तो यहाँ पर आप आंसर ये कर सकते हो कि क्योंकि आपको पहले से इंटरेस्ट है अकाउंट्स में एंड आपको डिजिट्स के साथ प्लस माइनस करना, कैलकुलेशन करना, ये चीज़ें मुझे पसंद है और Accounting एक अपने आप में बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है। तो आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इसका आंसर कर सकते हो कि आपको Accounting क्यों पसंद है। ठीक है सर। दूसरा देखिए, अब क्योंकि Accountant की जॉब की पोस्ट के लिए इंटरव्यू है, ठीक है, तो वो आपसे क्या पूछ सकता है। तो एक तो डबल एंट्री सिस्टम बहुत बेसिक चीज है, डबल एंट्री वो आपसे पूछेगा एंड उसके बाद वो पूछेगा कि आप अपना पूरा प्रोसेस बताइए, जर्नल एंट्री, फिर लेजर, फिर जो है trial balance, profit and loss, ये सारी चीजें कैसे बनती हैं। इसके अलावा पूछ सकता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट से आप क्या समझते हैं, कितने टाइप ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं। अब ये बताइए पर्टिकुलर जो आइटम है वो कहाँ शो किया जाता है, इसकी एंट्री कैसे होगी, इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन की एंट्री कैसे होगी, GST पेमेंट की एंट्री कैसे होगी, ठीक है, टैक्स पेमेंट की एंट्री कैसे होगी, गुड्स रिटर्न हो जाता है, गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाता है, गुड्स डैमेज हो जाता है, तो मतलब अलग अलग वो जनरल एंट्री आपसे पूछ सकता है। तो एक ये क्वेश्चन तो जनरली पूछा ही जाता है। तीसरा, which accounting software are you familiar with. आपसे ये पूछ सकता है कि भाई अगर आपका कोई पास्ट एक्सपीरियंस है तो वहाँ पर आप कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, और अगर आपने कहीं से सीखा हुआ है तो कौन सा सॉफ्टवेयर आपने सीखा है। टैली हो गया है ना, बिजी हो गया, जोहो हो गया, क्विक बुक हो गया, तो आपने कौन सा सॉफ्टवेयर सीखा हुआ है और किसमें आप मतलब बहुत होते नहीं एक्सपर्ट हैं। तो यहाँ पर आपको अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से यहाँ पर आपको आंसर करना है कि भाई ठीक है मुझे टैली आता है या मुझे सैप आता है या क्विक बुक या जोहो बुक्स, जो भी आपने सीखा हुआ है, जो भी आपने काम किया हुआ है। ठीक है सर। अगला क्वेश्चन, ये वो क्वेश्चन है ना, कोई भी अकाउंटिंग की जॉब हो, कोई बड़ी कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनी, छोटी कंपनी, कुछ भी हो, GST, what is GST, GST से रिलेटेड क्वेश्चंस ना पूछे आपसे हो ही नहीं सकता है, बिकॉज हमने इसके बारे में पहले भी डिस्कस किया है। GST के बिना अकाउंटिंग नहीं हो सकती है और अकाउंटिंग के बिना GST की फाइलिंग नहीं हो सकती है। दोनों एक दूसरे के आप कह सकते हो क्लोज फ्रेंड हैं, एक दूसरे के बिना एक गाड़ी के आप कह सकते हो दो पहिए हैं, अकाउंटिंग एंड GST. तो इन दोनों का नॉलेज मस्ट है। इसके बारे में आप प्रिपेयर करके जाइएगा कि GST क्या होता है, भाई GST कब आया, किस ईयर में इंप्लीमेंट हुआ, बेसिक GST की डेफिनेशन क्या है, GST कब लगता है, है ना, किसके ऊपर लगता है, ये सारी चीज़ें आप एक बेसिक चीज़ें पढ़ के जाएंगे तो आप इसका आंसर कर पाएंगे। इसके अलावा वो आपसे पूछ सकता है अलग अलग deadlines and due date. GSTR one की क्या ड्यू डेट है, थ्री बी की क्या है, टीडीएस कब जाता है, Income Tax कब जाता है, एनुअल रिटर्न कब जाता है, टैक्स ऑडिट की डेट क्या है, आरओसी फाइलिंग की डेट क्या है। तो ये अलग अलग ड्यू डेट्स ये भी आपको फिंगर टिप पे पता होनी चाहिए, क्योंकि बहुत क्या मतलब ये तो हंड्रेड परसेंट है कि वो आपसे ड्यू डेट्स के बारे में तो पूछने ही वाला है, तो इससे भी एक क्वेश्चन जरूर आ सकता है। अच्छा, अगला और एकदम बेसिक चीज कि अगर आप अकाउंटिंग की जॉब के लिए जा रहे हैं तो B R S bank reconciliation statement ये कैसे बनाया जाता है, इसका यूज क्या है, क्यों बनाया जाता है, कब बनाया जाता है, कैसे बनाया जाता है। हो सकता है वो आपको प्रैक्टिकली कुछ फिगर्स दे दे बनाने के लिए, तो बी आर एस आपको आना चाहिए, बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट ये कैसे बनाया जाता है। अच्छा, अगला क्वेश्चन शॉर्टकट कीज। अगर आपको याद हो क्वेश्चन मैंने बताया था कि कौन सा Accounting Software आप यूज कर रहे हैं, किसके साथ आप फेमिलियर हैं, उसी से रिलेटेड ये भी क्वेश्चन है। जो भी Accounting Software का आप नाम लेंगे उससे रिलेटेड शॉर्टकट कीज वो आपसे पूछ सकता है। उसके अलावा एम एस वर्ड, एक्सेल, GST या GST कोई सॉफ्टवेयर है, टैली, जोहो बुक्स, जो भी है, इनकी शॉर्टकट कीज वो आपसे पूछ सकता है। या हो सकता है प्रॉपर वो आपसे आपको एक टेस्ट शीट दे दे और कह दे कि आप लिख के दिखाइए, ठीक है, या आपको सिस्टम दे दे, सिस्टम में वो आपसे प्रैक्टिकली कहेगा भैया लगा के दिखाइए। तो शॉर्टकट कीज के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। उस-, उसके अलावा एक बहुत important question, how do you protect data. आप किसी कंपनी के accountant हैं, इसका मतलब उस कंपनी की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन आपके पास होगी। कितनी सेल हो रही है, कितना परचेज हो रहा है, किस पार्टी से कितना पैसा लेना है, किसको कितना पैसा देना है, ये सारी चीज़ें, ये सारी इंफॉर्मेशन जो एक कंपनी की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन होती है, वो आपके पास हो, होगी। तो जो बड़ी कंपनीज है ना, वहां पर ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि आप डेटा को प्रोटेक्ट कैसे करेंगे। प्रोटेक्शन का मतलब ये है कि आप उस डेटा को किसी के साथ शेयर तो नहीं करेंगे। अगर कोई आपसे डेटा मांग रहा है तो कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करते हुए वो डेटा आप कैसे शेयर करेंगे। डेटा शेयर करने के भी अलग-अलग तरीके होते हैं, कुछ कंपनीज इनक्रिप्टेड फॉर्म में डेटा शेयर करती हैं, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। उसके अलावा आपसे पूछा जाएगा कि इतने जो ड्यू डेट्स आती हैं, इन शॉर्ट जो प्रेशर आता है उसको आप कैसे हैंडल कर सकते हो। तो यहाँ पर आप अपने बारे में बता सकते हो कि आप कैसे प्रेशर को हैंडल करते हो, आप अपना कोई पास्ट एक्सपीरियंस बता सकते हो कि जब आपने प्रेशर को हैंडल किया हो, या आप ड्यू डेट्स को कैसे मैच करोगे, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। उसके अलावा <clears throat> अब ये डिपेंड करता है ना कि आप किस ऑर्गेनाइजेशन में इंटरव्यू देने के लिए गए हो, उसके हिसाब से आपसे स्पेसिफिक Accounting इक्वेशंस या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे अगर वो कोई ऐसी कंपनी है जो एक्सपोर्ट करती है तो एक्सपोर्ट से रिलेटेड आपसे पूछेगी कि बताइए क्या-क्या रूल्स लगते हैं, है ना, या फिर GST इस केस में कैसे लगता है। कोई अगर मान लीजिए फार्मा की कंपनी है तो वो आपसे पूछेगी बताइए फार्मा पर कौन-कौन से लॉज एप्लीकेबल हैं, बताइए कितना GST लगता है, बताइए इसमें GST कैसे बचाया जा सकता है। उसी तरह अगर कोई कंपनी ऐसी है जो जो है सॉफ्टवेयर की कंपनी है तो वो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगी कि बताइए सॉफ्टवेयर को कब सेल माना जाएगा, कब सर्विस मानी जाएगी, है ना। कोई ऐसी कंपनी है जो रिपेयर मेंटेनेंस में है तो वो अपने हिसाब से क्वेश्चन पूछेगी। तो ये चीज़ आप इसका आंसर तभी कर पाओगे जब आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, जब आप उसके बारे में प्रॉपर तरीके से पढ़ के जाओगे। तो ये इस बात को आप एकदम मतलब ध्यान दीजिए, अगर आपका कोई इंटरव्यू है तो बाकी चीज़ें तो आपको तैयार करनी ही करनी है, उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी पढ़ के जाइए कि वो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किस प्रोडक्ट, किस सर्विस में डील करती है, उसके ऊपर कौन-कौन से रूल्स, एक्ट, लॉ एप्लीकेबल है, उनके बारे में पढ़ के जाइए कि अगर वो क्वेश्चन पूछे तो आप उसका आंसर आराम से कर पाओगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप जरूर प्रिपेयर करके जाइएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो आप जो बताओगे ना कि भाई मेरा ये ये एक्सपीरियंस है, मैंने सीए फर्म में काम किया हुआ है, मैंने एक लॉ फर्म में काम किया हुआ है, मैंने पहले कंपनी में काम किया है, मैंने बैंक में काम किया है। जहाँ भी आपने काम किया है ना, या अगर आपने कहीं से ट्रेनिंग ले रखी है, तो आपका जो भी एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से भी क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आएगा कि ये बताइए आपने उस ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है, बताइए वहाँ पर ये चीज़ होती है, आंसर करिए कि इसमें इस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, इसका पेमेंट कैसे होगा, वो इसका रिसिप्ट कैसे आप मेंटेन करते हैं, इसकी कैश बुक कैसे मेंटेन करते थे, यहाँ पर ये कैसे होता है। तो ये जो आपका एक्सपीरियंस है ना, इसके हिसाब से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। और यहाँ पर बहुत से लोग क्या हो जाते हैं, बोल्ड हो जाते हैं, क्लीन बोल्ड हो जाते हैं। उसका रीज़न मैं आपको बताऊं, क्योंकि जो सीवी लेके जाते हैं ना हम लोग, उसमें हम लोग इतना ज़्यादा लिख देते हैं, इतना ज़्यादा लिख देते हैं कि खुद ही फंस जाते हैं। किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में हो सकता है हमने एक दो महीना काम किया होगा, लिख देते हैं टू ईयर एक्सपीरियंस। या किसी ऑर्गेनाइजेशन में हमारा कोई फ्रेंड या कोई रिलेटिव काम करता है तो हमें पता है कि हमें वहाँ से सर्टिफिकेट मिल जाएगा, तो हमने क्या, हम क्या करते हैं, वहाँ लिख देते हैं कि हमने भाई दो साल उस कंपनी में काम किया है। तो अपनी सीवी को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, इम्प्रेसिव बनाने के लिए इतना ज़्यादा उसमें लिख देते हैं कैंडिडेट कि जब उससे क्वेश्चन आता है तो वो ब्लैंक हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो सीवी में उतना ही लिखें जो एक्चुअल है, ताकि जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका आंसर कर पाएँ। तो ये थे टॉप टेन क्वेश्चंस जो अगर आप accounting की जॉब के लिए जा रहे हैं तो इंटरव्यू में आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा जनरल क्वेश्चन होंगे कि भाई आप अपने बारे में बताइए, फैमिली में कौन-कौन है, सैलरी की एक्सपेक्टेशन, वो जनरल क्वेश्चन है, वो मैंने यहाँ पर नहीं लिए हैं। मैंने सिर्फ accounting से जो स्पेसिफिक क्वेश्चन हो सकते हैं वो मैंने यहाँ पर लिए हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो? डेफिनेटली आपको इससे ज़रूर हेल्प मिलने वाली है। ऐसे videos के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।